हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आज का हमारा skill test के रिगार्डिंग प्रोसीजर है ADMINISTERING A SUBCUTANEOUS INJECTION। Subcutaneous injection को हम कैसे एडमिनिस्टर करते हैं, ये skill test के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंस इंपॉर्टेंट प्रोसीजर है। इसमें पूछा जा सकता है कि सबक्यूटेनियस इंजेक्शन एडमिनिस्टर करना है तो प्रोसीजर परफॉर्म कीजिए, और सबक्यूटेनियस इंजेक्शन, अ, लगाना है तो आपको सबक्यूटेनियस इंजेक्शन लगाने के लिए ट्रे तैयार कीजिए। ये दो क्वेश्चन मेजर क्वेश्चन है जो इस, इस प्रोसीजर से रिलेटेड बनते हैं। देखते हैं इसमें होता क्या है। Subcutaneous injection is administered as a bolus into the subcutis and the layer of the skin directly below the dermis and epidermis collectively referred as the cutis. Subcutaneous means epidermis और डर्मिस के नीचे एक लेयर होती है जिसको हम सबक्यूटिस कहते हैं, उसमें इंजेक्शन लगाना सबक्यूटेनियस इंजेक्शन कहलाता है। ठीक है, अब बात आती है आर्टिकल्स क्या क्या चाहिए ड्यूरिंग प्रोसीजर। आर्टिकल्स चाहिए, मेडिकेशन कार्ड चाहिए हमको, स्टेराइल सिरिंज एंड नीडल चाहिए, the prescribed medicine medication in ampoule और vial, alcohol swab, cotton, clean gloves और किडनी ट्रे। ये हमको ड्यूरिंग प्रोसीजर आर्टिकल्स की नीडेड होती है। ठीक है, अब बाद में, बाद में आता है बिफोर प्रोसीजर हम क्या क्या करते हैं। ठीक है, before procedure, procedure assembles equipment and check physician order. हम जो भी इक्विपमेंट है उनको इकट्ठा करते हैं और फिजिशियन ऑर्डर चेक करते हैं फॉर, uh, स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शन। ठीक है, identify the patients carefully, patients को आइडेंटिफाई करते हैं केयरफुली। ठीक है, और explain the procedure to the patient that the drug is to be administered site and how he has to cooperate. Patient को कहते हैं कौन सी, मतलब बताते हैं कौन सी साइट पर आपकी ये, अ, इंजेक्शन एडमिनिस्टर होगा और आपको कैसे कोऑपरेट करना है ड्यूरिंग प्रोसीजर। ठीक है, हैंड वॉश करते हैं during procedure, withdraw medication from an ampoule और वाइल एज प्रेस्क्राइब। मेडिकेशन को एम्पुल और वाइल से मेडिकेशन को विड्रॉ करते हैं, ये एक इम्पोर्टेंट प्रोसीजर है जो skill test में पूछा जा, पूछा जा सकने वाला है, पूछा जा सकता है। तो इसकी मैं आपको हो, हो सके तो मैं इसकी लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, इसको एक बार ज़रूर देख ले कि मेडिकेशन, अ, एम्पुल से और वाइल से हम कैसे मेडिकेशन विड्रॉ करते हैं। ठीक है, फिर बाद में assemb-, assembles all equipment including loaded medications in a syringe near the patient's bedside. Equipment हम इकट्ठा करते हैं with loaded medications syringe patient के बेड साइड के पास। ठीक है, कर्टेन को पुल करते हैं फॉर प्राइवेसी के लिए। Help the patient to assume a position depending on the site selected. हम पेशेंट को पोजीशन प्रोवाइड कराते हैं जो कि हमें अकॉर्डिंग टू कौन सी जगह पे एडमिनिस्टर करना उस हिसाब से हम पेशेंट को पोजीशन प्रोवाइड करवाते हैं। ठीक है, जैसे outer aspect of upper arm are relaxed and at the side of the body. अगर outer aspect of upper arm पर हमें इंजेक्शन लगाना है तो Arm relaxed at the side of body, ठीक है। और एंटीरियर थाई पर लगाना तो सिटिंग और lying down with muscles relaxed position देते हैं, सिटिंग पोजीशन देते हैं। और एब्डोमेन पर लगाना तो सेमी रिकमेंडेड पोजीशन हम देते हैं, ठीक है। नौ नंबर है assess the area, check for lump, nodules, tenderness, hardness, swelling, scarring, itching and burning sensation and localize inflammation in the area. हम एडमिनिस्टर मेडिकेशन एडमिनिस्टर करने से पहले इस एरिया को एसेस करते हैं for lump, nodules, tenderness, hardness, swelling, scarring, itching, burning sensation and localize inflammation in the area. अगर लंप, नोड्यूल्स या टेंडरनेस या लंप है तो हम इसे हम ये पता लगा सकते हैं कि मेडिकेशन का ऑब्जर्वेशन, प्रीवियस मेडिकेशन का ऑब्जर्वेशन अच्छा तरीके से नहीं हुआ है, ठीक है। बाद में ग्लोव्स पहनते हैं और अगर लम्प्स, नोड्यूल्स, टेंडरनेस किसी साइड पर दिख रहा है तो, तो हम उसकी उस साइड को अवॉइड करते हैं, दूसरी साइड पर एडमिनिस्टर करते हैं मेडिकेशन को, ठीक है। तो बाद में ग्लोव्स पहनते हैं, ग्लोव्स पहनने के बाद में clean the area around the injection site with an alcohol swab. Alcohol swab से एरिया जो एरिया है जहाँ पे हमें मेडिकेशन एडमिनिस्टर करनी है उसको क्लीन करते हैं। Use, use firm circular motion while moving outward. Centre to outward हम पाँच सेंटीमीटर तक उसको क्लीन करते हैं। क्लीन करने के बाद में allow the site to dry. Site हमको जिस पे मेडिकेशन एडमिनिस्टर करनी है वो एल्कोहल को, एल्कोहल से, एल्कोहल स्वाब से हमने उसको क्लीन किया है तो उसको हम ड्राई होने देते हैं। ड्राई होने के बाद में keep alcohol swab in tray for reuse when withdrawing needle. उस एल्कोहल स्वाब को हम वापस ट्रे में, किडनी ट्रे में डालते हैं जिसके लिए उसको वापस हम यूज में ले सके, ठीक है। Remove needles cap with non dominant hand and pulling straight off. Needle cap हटाते हैं और विथ नॉन डोमिनेट हैंड से नीडल कैप को हटाते हैं और इस स्ट्रेट ऑफ मतलब एकदम सीधे नीडल को हटाते हैं, ठीक है ना। बाद में grasp and pinch the area surrounding the injection site for spread skin at site. जहाँ पर हमें मेडिकेशन एडमिनिस्टर करनी है उस एरिया को हम ग्रास्प पर होल्ड करते हैं और पिंच करते हैं, ठीक है, for easy insertion of needle और मेडिकेशंस, ठीक है। बाद में hold the syringe in dominant hand between the thumb and forefinger. हमारी सिरिंज है उसको हम डोमिनेट हैंड पर, डोमिनेट हैंड में होल्ड करते हैं थंब के और फोर फिंगर के बीच में। Inject the needle quickly at the angle of 45 to 90 degree angle पर, depending on the amount on tissue turgor of tissue and length of needle, ठीक है। For thin people an angle is 45 degree से 45 डिग्री और is preferred and when using an insulin syringe with 26 gauge, ठीक है। तो हम उसमें 90 degree angle can be use in normal obese patient. अगर कोई ओबेस पेशेंट है तो उसमें हम 90 डिग्री, अ, 90 डिग्री पर subcutaneous injection लगाते हैं। और अगर हमें साइज गोज वाली अगर इंसुलिन सीरीज ले रखी है तो उसमें भी हम 90 डिग्री के एंगल पर इंजेक्शन लगाते हैं। अगर 45 पैंतालीस डिग्री पर हमें थिन पीपुल के इंजेक्शन लगाते हैं डिग्री पर, ठीक है। तो after insertion release the tissue and immediately move your non dominant hand to steady lower end of syringe and slide your dominant hand to top of the barrel. जैसे ही हमने ए, मतलब नीडल को इंसर्ट किया तो जो हमने पिंच किया था टिश्यू उसको हम रिलीज़ करते हैं, रिलीज़ करके और नॉन डोमिनेंट हैंड से उस सीरिंज को पकड़ते हैं, स्टडी रखते हैं, एकदम सीधी रखते हैं और बैरल को डोमिनेंट हैंड से हम बैरल को पुश करते हैं, ठीक है। Aspirate if recommended by pulling back gently on the plunger to determine whether the needle is in blood vessels. If blood appear, withdraw needle and discard and prepare medication again. Do not aspirate the heparin and insulin syringe. मतलब इंसुलिन का जो मेडिकेशन एडमिनिस्टर करते हैं, हेपारिन की मेडिकेशन एडमिनिस्टर करते हैं, उस टाइम हम एस्पायरेट नहीं करते हैं और बाकी जैसे कोई भी अगर subcutaneous इंजेक्शन लग रहा है तो हम कंफर्मेशन के लिए एस्पायरेट कर सकते हैं, ठीक है। हेपारिन को हम एस्पायरेट क्यों नहीं करते हैं, क्योंकि ब्रशिंग कॉज कर सकती है, ठीक है। और इंसुलिन को हम इसलिए एस्पायरेट नहीं करते हैं कि insulin aspiration not give relevant information नहीं देता, ये रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन नहीं देता है रिगार्डिंग प्लेसमेंट ऑफ नीडल, ये मतलब कहाँ पे प्लेस की हुई है ये हमें रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन नहीं देता, इसलिए हम इंसुलिन की सीरिंज को विड्रॉ या एस्पायरेट नहीं करते हैं, ठीक है। बाद में inject medication slowly if no bloods appear, हम मेडिकेशन को आराम से स्लोली एडमिनिस्टर करते हैं अगर ब्लड अपीयर नहीं होता है तो, ठीक है। रैपिड, अगर हम रैपिड इंजेक्शन लगाते हैं तो ये प्रेशर क्रिएट करता है और टिश्यू डिस्कम्फर्ट कोज करता है, ठीक है। Withdrawing needles quickly at the same angle as it was inserted while applying counter traction around the injection site with a non dominant hand. हम जो नीडल को वापस क्विकली विड्रॉ करते हैं जहाँ जिस एंगल से हमने नीडल को इंसर्ट किया उसी एंगल से, ठीक है। और काउंटर ट्रैक्शन से हम इंजेक्शन को नॉन डोमिनेट हैंड से विड्रॉ करते हैं, ठीक है। काउंटर ट्रैक्शन रखते हैं नॉन डोमिनेट हैंड से और डोमिनेंट हैंड से हम सीरिंज को विड्रॉ करते हैं, क्यों? और जहाँ जिस एंगल से हमने नीडल को इंसर्ट किया उसी एंगल से वापस उस नीडल को हम रिमूव करते हैं, क्यों? अगर उसी एंगल से हम वापस नीडल को रिमूव करेंगे तो टिश्यू ट्रोमा या टिश्यू इंजरी कम होने के चांसेस होते हैं, ठीक है। Massage the area gently with alcohol swab and do not massage the heparin insulin injection site. हम बाकी जो इंजेक्शन जैसे subcutaneous इंजेक्शन लगाते हैं तो उसमें मसाज कर सकते हैं, लेकिन हेपारिन और इंसुलिन इंजेक्शन में हम मसाज नहीं करते, क्योंकि ये अगर हम हेपारिन की या इंसुलिन की अगर मेडिकेशन एडमिनिस्टर की और हमने मसाज कर दी तो वो ये जो एब्जॉर्बेशन की रेट है उसको फास्ट कर देते हैं, ठीक है, इसलिए हम मसाज नहीं करते हैं।
और ब्लीडिंग अगर हेपारिन के हमने इंजेक्शन लगा के और मसाज कर दी तो ब्लीडिंग के चांसेस ज़्यादा होते हैं, ठीक है। बाद में do not recap the needle and discard syringe and needle in appropriate receptacles. हम वापस नीडल को रिकेप नहीं करते हैं और जो प्रॉपर डिस्कार है मतलब रिसेप्टिकल्स है जिसमें हम बायोमेडिकल वेस्ट डालते हैं उसमें हम नीडल को आ, मतलब डिस्पोज कर देते हैं, ठीक है। After procedure assist the patient to comfortable position. Procedure के होने के बाद में पेशेंट को कंफर्टेबल पोजीशन प्रोवाइड करवाते हैं, हैंड वॉश करते हैं, ग्लोव्स रिमूव करते हैं, ग्लोव्स रिमूव करके हैंड वॉश करते हैं, मेडिकेशन को डॉक्यूमेंट करते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन की date, time, dose, route, site and nurse signature, हम ये सब डॉक्यूमेंट करते हैं। Evaluate the response of the medication to patient का हम इवेल्यूएट करते हैं मेडिकेशन मेडिकेशन का पेशेंट पर, ठीक है। अब ये ट्रे कि हम सबक्यूटेनियस इंजेक्शन लगाना तो कोई ट्रे तैयार करनी है तो कैसी ट्रे होगी, ये ग्लोव्स है, किडनी ट्रे है, सिरिंज है, और जो ये मेडिकेशन है, ये एल्कोहल स्वाब है या कॉटन स्वाब है, ठीक है, ये मेडिकेशन चार्ट है, ठीक है। ये होता है subcutaneous injection tray, trolley tray, ठीक है। ये फिर बाद में ये मेजर साइट है जहाँ जहाँ पे सबक्यूटेनियस इंजेक्शन लग सकता है। Outer aspect of upper arm, ठीक है, एब्डोमिनल और लेटरल एस्पेक्ट ऑफ थाई, ठीक है, पोस्टीरियर ऑफ बैक और अपर पार्ट ऑफ बटक्स, ठीक है। ये यहाँ पे मेडिकेशन एडमिनिस्टर कर सकते हैं सबक्यूटेनियस, ठीक है। ये एंगल देखिए, अगर पेशेंट थिन है तो हम 45 डिग्री के एंगल पर लगाते हैं, ये देखिए इसे 45 डिग्री के एंगल पर है, और इंसुलिन सीरिंज ले रखी है तो हम 90 डिग्री के एंगल पर लगाते हैं। हालांकि ये 90 डिग्री एंगल पर नहीं है और इसको हम एकदम 90 डिग्री के एंगल पर लगाते हैं अगर इंसुलिन की सीरिंज हमें ले रखी है, ठीक है। धन्यवाद फ्रेंड्स, और कमेंट में बताइए और कौन-कौन से वीडियो, कौन-कौन से प्रोसीजर हमें प्रोसीजर पर समय हमें वीडियो बनानी चाहिए, और कमेंट में ये भी बताइए कि ये वीडियो कैसा लगा। Thank you very much.